मेरे प्यारे गोल का काम सिखने वाले सजनों आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि सोने का हार यदि कहीं से तूट जाए तो कैसे जोड़ा जाए देखिए ये आपको हार दिख रहा है इसमें से मालीजी ये यहां से तूट गया है यहां से तूट गया है या किसी खिचाव आ गया है या जबर्दस्ती पीछे दा यहां से धागा लग जाता है गर्दन में लगाने के लिए तो जब ये गर्दन में दागा तूट जाता है तो किसी खिचाब के कारण ये यहां से तूट सकता है यहां से तूट सकता है इसकी किसी परकार की गोले में निकल सकती है तो ये जहां से जो तूट गया मालो कि यह यहां से यह तूटा था देखिए यह इसका यह भाग है और यह इसकी चैन है यह चैन है इसकी यह बीच में चैन जा रही है ठीक है जी यह यहां से तूटा था अब सेम टू सेम दूसरे भाग को भी ऐसे मिला करके इस परकार से मिला कर गे ये चैन है ये बीज में इसमें ये रखे हुए हैं डिजैन के तो ये यहां से हमने सोने के टांके के कुछ टुगड़े काटने है यह वजार है सोने के टुकडे के टांके काटने का तो टांका पहले हथोड़ी से अच्छी तरह कूटने के बाद उसे अच्छी तरह पतला करने के बाद उसके टुकडे करें जैसे मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, ये कुछ कागज है, अब इसके गामने जैसे ये टुकड़े किये हैं, ये मानलो टांका है, ये जोड़, ये देखिए, ये मानलो टांका है, तो उस टांके के इतने इतने बारीक बारीक टुकड़े कीजिए, ये देखिए, किस प्रक से टूगडे टांके के किये जा रहे हैं ठीका जी अब हमने एक बरीक संणी लेनी है इस बरीक पर लगा देने हैं जैसे यह जोड गया है एक जोड दूसरे आ गया है यह यहां पे एस Halon देने हैं, इसमें ये ध्यान रखना है कि ये पका हुआ स्वागा जुरूर मिलाना है, इसके अंदर पका हुआ स्वागा जैसे मिलेगा, अब इसको बंक नाल से मुह में जैसे डाल करके, ऐसे मुह में डाल करके जैसे बत्ती चल रही हो, तो ऐसे जोड़ देना है, ऐसे जुड़ने के बाद इसको गंदे के तजाब में डालना है या शोरे के तजाब में डाल सकते हैं ताकि इसका जो कलेटी सेम डू सेम हो जाए और उसके बाद उसको बुर्ष से साप कर लिए अच्छी तरह हरीठे के पानी से साप कर लिए जाए धन्यवाद